दोस्तों, winter सीज़न यानी कि कुछ चटपटा और गर्मा गर्म खाने का सीज़न। इस मौसम में हम कचौड़ी, पकौड़ी, समोसे तो बनाते ही रहते हैं या फिर हम बनाते हैं भरमा पराठे। तो आज MAHESHWARI RASOI में आप लोगों के साथ एक बहुत ही यूनिक रेसिपी शेयर करूंगी, जिसके बाद आप भरमा पराठे, पकौड़ी, समोसे, कचौड़ी सब कुछ भूल जाएंगे। इसके लिए आपको तेल की ज़रूरत नहीं होगी, गेहूं के आटे से बनाकर तैयार करेंगे तो काफ़ी हेल्दी भी रहेगी, बच्चों की भी फेवरेट होगी और बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा लगे वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।
Jai Shri Krishna दोस्तों, मैं कल्पना माहेश्वरी अपने चैनल MAHESHWARI RASOI में आप सभी को स्वागत करती हूँ।
तो दोस्तों, आज की शानदार रेसिपी बनेगी गेहूं के आटे के साथ। तो उसके लिए एक कप जितना या रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप आटा ले लें। उसमें डाल दें आधा चम्मच जितना नमक, आधा चम्मच जितनी अजवाइन हाथ से क्रश करके डाल दें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट करेगी और पेट के लिए भी अच्छी होती है और तासीर गर्म होती है। उसके बाद गया हरा धनिया एकदम बारीक कट के खूब सारा डाल दें और इसे खस्ता करने के लिए फ्रेंड्स आप इसमें तेल, घी, चिकनाई कुछ नहीं डालनी है। आप डालिए दो चम्मच भरकर फ्रेश मलाई, बहुत ही बढ़िया आपको इसे खस्तापन भी मिलेगा और टेस्ट भी अमेजिंग होगा और हेल्दी भी रहेगा। उसके बाद नॉर्मल पानी लेकर आप इसका डो लगा लें। इसका डो आपको सेमी सॉफ्ट लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है ना, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रखना है। और ये लीजिए डो लगकर तैयार है। तो अब बारी है इसे आराम कराने की। तो बस हाथों को चिकना किया, हल्का सा मैंने इस पर लगा दिया और कवर करके एक साइड से रख देते हैं, क्योंकि आज की जो रेसिपी है बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। तो उसकी थोड़ी सी प्रिपरेशन और करेंगे। तो उसके लिए मैंने ले लिया एक बारीक कटा हुआ प्याज। अगर प्याज नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। एक शिमला मिर्च काफ़ी हरी भरी सी बनेगी, टेस्टी भी होगी, हेल्दी भी होगी। उसके बाद दो टेबल स्पून जितने कॉर्न थे जिसे मैंने हल्का सा क्रश कर लिया है, जिससे स्टफिंग अच्छी बन पाए। और खूब सारा बारीक कटा हुआ धनिया, क्योंकि रेसिपी बननी है धनिए के साथ। और उसके बाद एक छोटा सा टुकड़ा पनीर का ले लीजिए। सौ ग्राम जितना पनीर था और जिसे मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया। इससे हमारी चीज़ों को अच्छी बाइंडिंग मिल जाएगी और टेस्ट भी इम्प्रूव हो जाएगा। उसके बाद एक पाउच जितना मैंने ऑरिगेनो डाल दिया है, साथ ही एक टीस्पून जितने चिली फ्लेक्स डाल दिए। आप नॉर्मल लाल मिर्चें भी डाल सकते हैं, बारीक कटी हुई हरी मिर्चें बच्चों के लिए बनाने हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। स्पेशल मसालों में मैं डाल रही हूँ पेरी पेरी मसाला। अगर आपके पास पेरी पेरी है तो ज़रूर डालिए, वरना आप दो तीन कलियाँ लहसुन की और थोड़ा सा गरम मसाला डाल दीजिए और उसके साथ चाट मसाला भी डालिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। दो टेबल स्पून जितना डाइस चीज़ डाल दिया। अगर आपके पास डाइस चीज़ नहीं है तो जो क्यूब आते हैं ना छोटे छोटे, आप उसे ग्रेट करके डाल दें। तो ये लीजिए, इतनी तैयारी तो हो गई, थोड़ी सी और कर लेते हैं। तो उसके लिए मिक्सी का जार लिया और उसमें डाल दी ये अचार वाली जो मोटी मिर्चें आती हैं और ये तीखी नहीं होती हैं, पाँच मिर्चें ये डाल दी। और फ्रेंड्स, तीखा करने के लिए आप डाल दीजिए दस बारह पतली वाली मिर्चें जो काफ़ी तीखी होती हैं।
और इसमें हम डालेंगे एक लहसुन जिसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। आठ दस काली मिर्ची डाल दीजिए, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आएगा। आधा चम्मच जितना जीरा डाल दिया। जीरा आपको कच्चा डालना है और उसके बाद चार पाँच लौंग डाल दी। बहुत ही स्पेशल टेस्ट देने के लिए मैंने डाले इसमें तुलसी के पत्ते। टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दिया और उसके बाद मैंने डाल दिया ये थोड़ा सा हरा धनिया, बहुत ज़्यादा आपको इसमें धनिया नहीं डालना है। और आधा कप जितना पानी डाल दिया और अब आ रही है इसे बढ़िया सा पीसने की और ये लीजिए, सब चीज़ें एकदम अच्छे से पीस कर तैयार हैं। और उसके बाद इसमें डालिए दो टेबल स्पून जितनी फ्रेश मलाई और एक नींबू का रस जिससे ये बढ़िया खट्टी हो जाएगी। और टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून जितनी चीनी और चीनी आप थोड़ी सी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अमेजिंग टेस्ट की हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई है। एकदम परफेक्ट चटनी बनी है और ये चटनी बनी है फ्रेंड्स सैंडविच वाली चटनी, जो कि सैंडविच के साथ भी बढ़िया लगेगी, पराठों के साथ भी बढ़िया लगेगी। और इधर जो आटा रखा था इसने भी बढ़िया सा आराम कर लिया, तो एक बार इसकी मालिश भी कर देते हैं। और ये लीजिए, इसकी मैंने अच्छे से एक मिनट तक मालिश करी है और आटा काफ़ी स्मूथ होकर तैयार हो गया है। तो अब बारी है इसमें से पेड़े तोड़ने की। तो जैसे हम नॉर्मल पराठे बनाते हैं ना, उससे थोड़े से बड़े बड़े आप पेड़े तोड़ लें, सूखे आटे में अच्छे से कोट कर लें और इसे जितना बड़ा और पतला बेल सकते हैं ना, उतना बड़ा और पतला बेल दीजिए। बीच बीच में सूखा आटा डस्ट करते हुए आप इसे एकदम बड़ा और पतला बेल कर तैयार कर लीजिए। और ये देखिए कितनी बड़ी और पतली सी रोटी तैयार हो गई है। इसे कर देते हैं एक साइड से और सेम प्रोसेस से एक और तैयार कर लेते हैं। सूखे आटे में पेड़े को कोट किया, एकदम पतला और बड़ा सा बेल लिया और उसके बाद हम इस पे लगाएंगे बिल्कुल थोड़ा सा देसी घी। आपको इसमें तेल नहीं लगाना है, इसमें आपको लगाना है देसी घी। और जो स्टफिंग तैयार करी थी एक बाउल भर के वो ले लिए। स्टफिंग में कंजूसी ना करें और उसे कर लें आप ट्रायंगल शेप में। और उसके बाद एक साइड उठाई, एक साइड से फोल्ड कर दिया, दूसरी साइड उसे भी फोल्ड कर दिया। इसमें आपको घी, तेल, चिकनाई, पानी कुछ भी नहीं लगाना है। बस जिस तरीके से मैं बता रही हूँ आप इसे फोल्ड करते जाइए। और ये देखिए क्या बढ़िया शेप का हमारा एक नया सा नाश्ता तैयार हो गया है। हल्का सा सूखा आटा लगाया, टर्न कर दिया और अब आ रही है इसे हल्का हल्का सा टैप करने की, जिससे एक तो जो स्टफिंग है वो चारों तरफ हो जाएगी। हल्का सा बेल लिया और बेलन की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। उसके बाद गैस ऑन करी, तवा रखा और तवे पे पहले आप थोड़ा सा देसी घी अप्लाई कर लें। इस रेसिपी में फ्रेंड्स आप कोशिश करें कि तेल या रिफाइंड का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। देसी घी के साथ बनाएंगे तो बहुत ही अमेजिंग आपको टेस्ट मिलेगा। तो चलिए दूसरा जो बना के रखा था उसे भी तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग रखी, ट्रायंगल शेप में रखा, अच्छे से फोल्ड कर दिया। ये शेप फ्रेंड्स बच्चों को बहुत पसंद आती है। इसमें चीज़ डाली है, वो भी बच्चों के लिए फेवरेट होती है। पनीर बड़ों को पसंद आता है और शेप तो बहुत शानदार है ही। करीब एक मिनट तक एक साइड से सेका और उसके बाद बारी है इसे टर्न करने की। तो बस एकदम हल्के से आप इसे टर्न कर दीजिए।
और फिर से करीब 30 से 40 सेकंड तक दूसरी तरफ़ से सेका, ऑयलिंग कर दी और अब बारी है इसे एकदम बढ़िया और कुरकुरा सा सेकने की। तो फ्लेम को रखिए फ्रेंड्स मीडियम और ज़रूरत के हिसाब से आप इस पर घी अप्लाई करते जाइए और उलट पलट के बढ़िया सा सेक लीजिए। किनारों को भी हल्का हल्का सा प्रेस करते जाइए जिससे चारों तरफ़ से अच्छे से सेक कर तैयार हो जाएगा। और अगर आप घी कम खाना चाहते हैं तो आप थोड़े घी से भी सेक सकते हैं, बहुत ही कुरकुरा बनके तैयार होता है। और फ्रेंड जब इतना टेस्टी बनाया ना तो आप यकीन मानिए ये ठंडा भी बहुत अच्छा लगता है और गर्म भी शानदार लगता है। सेम प्रोसेस से दूसरा भी सेक कर तैयार कर लेते हैं, ऑयलिंग करी, टर्न कर दिया और ये देखिए दूसरा नाश्ता भी एकदम शानदार सा बनके तैयार हो गया है। और इसे सेकने में फ्रेंड्स आपको करीब तीन मिनट का समय लग जाएगा। उसके बाद बारी आ गई प्लेटिंग की, पहले रखनी अपनी ये सैंडविच वाली मज़ेदार चटनी। उसके साथ मैंने सर्व किया है प्लेन दही। दही के साथ बहुत ही बढ़िया टेस्ट करता है। अगर आपको दही में मीठा पसंद है तो आप बूरा, चीनी, तगार कुछ भी डाल सकते हैं। और ये रखिए अपने मज़ेदार से नाश्ते। थोड़ा सा धनिया डाल दिया, थोड़े से डाले चिली फ्लेक्स और ये देखिए चीज़ कितने अच्छे से मेल्ट हुआ है और स्टफिंग एकदम कोने कोने तक है। तो बारी आ गई टेस्ट करने की और साथ ही टेस्ट करने की। ये लगाया चटनी में और फ्रेंड्स आप इमेजिन कर सकते हैं कि टेस्ट बहुत ही शानदार मिलने वाला है। रेसिपी अच्छी लगी होगी इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
उम्मीद है दोस्तों वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। हेल्पफुल रहेगा इसलिए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को भी हिट कर दें।